भाई कि आप भी चाहते हो कि सारी लड़किया आपकी दिवानी बन कर रह जाए और हर कोई कहे कि क्या लड़का है तू, तू मेरा बॉर्फिन बन जा ना अगर आप ऐसा चाहते हो तो वीडियो को एन तक देखते रहो क्योंकि आज के बाद आपकी गर्ल फैन बन ही जाएगी करने है इत्ती तू से काम जो कि सबसे पहला काम है कि दो कम और लो जादा, क्या लेना है, क्या देना है, राज भाईया आपको अपने राज कम से कम देने हैं, लोगों तक कम से कम पहुचाने हैं, और दूसरों के राज जितना हो सके उतने जादा चुरा लो लड़की से बात करते वक्त न, उसकी stories जो होती हैं वह बेफकूफी वाली stories जिसमें तुम बोर हो जाते हो, उसको बड़े ही interest लेके बड़े ही ध्यान से सुनो लडकी अपने stories सुनाने में इतना ज़्यादा र्वयस तो हो जाती है ना, की ऐसी ऐसी information दे देती हैं जो की पॉछने पे कभी भी भी ना देती हैं। खाने गए उसके बादना घरा गए तुम बोलो आरे वाह दे Account CC लटीश है तुम यहाँ पर जो बात आपको पता चलिये ना, इसका मतलब यह नहीं कि आप उसको लीग करो, उसको ब्लैकमेल करो, अपने दोस्तों में जाकर बाटो, क्योंकि यह सबसे बड़ा चूतियापा होगा, यह बस मैं आपको एक mental pressure बनाने के लिए कह रहा हूँ, जिस तरीके से आप कि ही नहीं सकती, इसके साथ दोस्ती बनानी ही पड़ेगी, तो इस mental pressure को बनाने के लिए ही आपको यह करना है, दूसरा काम क्या बता है था, अपने रास कम से कम बताओ, आज कर लड़के लड़की को अपना सब कुछ बता देते हैं, कि मैं यहाँ जनमा था, इस तरीके से जनम और पागल हो, फिर बोलो judgments के लड़की भाव खा रही है, लड़की bore हो रही है, लड़की interest नहीं ले रही, लड़की मेर को बोलती नहीं है, बातचीत नहीं करती, अरे यार तुमने सारी stories तो interval से पहले सुना दी, अब तुम बोलो की बैठो और तब भी movie देखो, आपना अच्छे स्टोरी टेलर बनो तागि सामने वाला बोर ना हो स्टोरी को कभी भी डारेक्ट नहीं बताना चाहिए कि मैं यहां गया फिर यह किया फिर वो किया ना ना उसको बोलो पता है फिर मैं यहां गया और यार फिर तो पूछो मत फिर तो यह हो गया फिर तो वो हो गया मत कि लिए इतना ही वक्त आने पर सब बताऊंगा इससे इंटरेश्ट बना रहेगा और अपनी बातों को कम बताओ और जितना हो सके बढ़ा चढ़ा के बताओ कि पता है मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूं पिर कुछ भी एक इस्टोरी बता दो इससे उसको एक तो इंपोर्टे लेकिन जब दिमाग की तारिफ करोगे न तो मैदान लूट लोगे इसलिए तो कहते हैं कि लड़की दिल से नहीं दिमाग से पटाओ तीसरा काम है नाम का काम भाई हर एक इंसान को अपना नाम सुनाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है जब हम किसी को उसके नाम से पु ज़्यादा फरक है लड़की को हमेशा उसके नाम से पुकारो हेलो अनुषका कैसी हो अनुषका यार सच बताओना तो मेरा भी मन नी था अनुषका जी ये जालिमों की दुनिया है यहाँ पर दिल लगाने वालों के अक्सर लग जाया करते हैं तो बातों पे जोड डालने क लिए उसको थोड़ाआ इंफिसाइस करने के आप उसका नाम ले सकते हो लेकिन एक चीज़ ज्याद रखना की उसको इरीटेस मत कर देना कैहें तुम अनुषका ये अनुषका वह अनुषका ऐस अनुषका वैसा यह इर वह इरिटेट हो जाएगी और इरिटेट हो घई तो कर दो कर दो दो कर दो दो